कहते हैं जोड़ियां स्वर्ग से बनकर आती हैं, लेकिन कुछ ऐसी जोड़ियां भी होती हैं जो साथ जीने मरने की तकदीर लेकर दुनिया में आती है। मध्य प्रदेश के ग्वालियर के रमेश खटीक और चतरो देवी की कहानी भी यही है। 70 साल के रमेश खटीक का बीती रात निधन हो गया। ये देख कुछ ही पलों बाद उनकी पत्नी चतरो देवी ने भी दम तोड़ दिया। दोनों पति पत्नी 50 साल तक एक दूसरे के साथ साये की तरह रहे और मौत के सफर में भी दोनों एक साथ निकले। दोनों की अन्तिमयात्रा एक ही अर्थी पर निकली और दोनों का एक ही चिता पर दाह संस्कार किया गया। जिसने भी इस कहानी को सुना वह भावुक हो उठा। दरअसल भितरवार के चिटोली में रहने वाले 70 साल के रमेश चंद्र खटीक ने बीती रात अपनी पत्नी चतरो देवी के साथ खाना खाया था। खाना खाने के बाद दोनों सोने चले गए। रात के वक्त रमेश चंद्र बाथरूम करने के लिए उठे थे और इस दौरान वह अचानक गिर पड़े और उनकी मौके पर ही मौत हो गई। कुछ देर बाद पत्नी चतरो देवी बाई उठी तो देखा कि पति मृत अवस्था में पड़े हुए थे। यह देख चतरो बाई की सांसें भी थम गई। अल सुबह घर वाले जागे तो दोनों को मृत अवस्था में देखा। घर वालों ने फौरन डॉक्टर को बुलाया तो दोनों का तब तक निधन हो चुका था। रमेश चंद्र और चतरो देवी की शादी 50 साल पहले हुई थी और जब दुनिया से विदाई का वक्त आया तो दोनों साथ ही रवाना हुए। लोग भी कह उठे कि सात फेरे लेते समय साथ जीने और मरने वाली कस्में सही मायने में चतरो देवी ने निभाई है। शनिवार को दोनों की अर्थी एक साथ बनाई और शमशान में एक ही चिता पर दोनों का अंतिम संस्कार किया गया। आपको बता दें कि चतरो देवी भितरवार में पूर्व जनपद पंचायत सदस्य रह चुकी थी और रमेश चंद्र खटीक क्षेत्र में रमेश नेताजी के नाम से विख्यात थे। जिसने भी उनकी इस कहानी को सुना तो उसकी आंखों में आंसू आ गए।